हेलो दोस्तों, YUVA COMPUTER ACADEMY चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में ms powerpoint के 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। इसके पहले भी मैंने MP patwari से रिलेटेड कंप्यूटर के क्वेश्चन अपलोड किया हुआ है। तो पहला क्वेश्चन है आपका, निम्न में कौन सा व्यू पावर पॉइंट में नहीं होता? तो करेक्ट आंसर है आपका A, page layout. Next question है, स्लाइड को शुरू करने के लिए कीबोर्ड की कौन सी की यूज की जाती है? तो आंसर है आपका D, F five. Next question, PowerPoint की रन कमांड क्या है? आंसर है आपका number C, power P N T. Next question है, पावर पॉइंट में वर्तमान में स्थित स्लाइड की संख्या कहाँ पर शो होती है? तो आंसर है आपका दोस्तों number D, status bar. Next question है, एक प्रेजेंटेशन में किस प्रकार की फाइल को ऐड किया जा सकता है? तो नेक्स्ट आपका आंसर है यहाँ पर डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट में बनाई गई फाइल को क्या कहा जाता है? आंसर है आपका सी, प्रेजेंटेशन। दोस्तों यहाँ पर ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपकी cpct और MP patwari में बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, पावर पॉइंट में किस कमांड का यूज करके समीकरण को स्लाइड में इंसर्ट किया जा सकता है? नेक्स्ट क्वेश्चन, तो करेक्ट आंसर है आपका इक्वेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, होम टैब में कौन-कौन से टूल होते हैं? तो आपका जाएगा इंसर्ट, डिजाइन, सी में है आपका बोथ ए एंड बी और डी है नन। तो करेक्ट आंसर है आपका both A and B. Next question है, पावर पॉइंट में बाय डिफॉल्ट कौन सा फॉन्ट होता है? तो आंसर है आपका कैलिबरी। दोस्तों आपका एम एस वर्ड और वर्डपैड में भी कैलिबरी बाय डिफॉल्ट फॉन्ट होता है। बाय डिफॉल्ट का मतलब होता है जो पहले से सेट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लेस होल्डर किसे कहते हैं? तो आंसर है आपका डी, स्लाइड में ऑब्जेक्ट में रखे टेक्स्ट को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट एक प्रकार खालिस्तान का सॉफ्टवेयर है। तो आपका आ जाएगा यहाँ पर application, number A correct answer. Next question है, पावर पॉइंट का यूज प्रमुख रूप से किस लिए किया जाता है? तो करेक्ट आंसर है आपका नंबर सी, प्रेजेंटेशन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पावर पॉइंट में नई स्लाइड को इंसर्ट करने के लिए शॉर्टकट की कौन सी है? तो दोस्तों है control plus M, correct answer D. Next question, PowerPoint file का एक्सटेंशन क्या है? तो आंसर आ जाएगा आपका दोस्तों B dot P P T.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट में सभी प्रेजेंटेशन विभाजित होते हैं। तो होते हैं यहाँ पर जितने भी प्रेजेंटेशन होते हैं आपके छोटी-छोटी स्लाइडों के रूप में होते हैं, तो आपका आंसर आ जाएगा number D slides. Next question है, स्लाइड को अधिकतम कितने प्रतिशत तक जूम किया जा सकता है? तो दोस्तों 400 प्रतिशत तक हम पेज को या स्लाइड को जूम कर सकते हैं, तो ना आंसर है आपका नंबर सी 400 प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर सभी स्लाइड को एक साथ सिलेक्ट करना हो तो किस की का यूज़ किया जाएगा? तो आंसर है आपका control plus A. Next question, line spacing से क्या तात्पर्य है? तो आंसर है आपका लाइन के टेक्स्ट के बीच की दूरी, correct answer B. Next question है, कौन सा रिबन टैब पावर पॉइंट 2010 में नहीं होता? तो दोस्तों बता दूं पावर पॉइंट 2010 में आपका जो है टूल्स ऑप्शन नहीं होता है, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लाइड को स्लाइड को बीच में स्टॉप करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज किया जाता है? तो आंसर आ जाएगा आपका number C escape. Next question है, पावर पॉइंट किस प्रोग्राम का एक हिस्सा है? तो आंसर आ जाएगा आपका number A M S Office. Next question, PowerPoint की डिफ़ॉल्ट फाइल का नाम क्या होता है? तो डिफ़ॉल्ट फाइल का होता है आपका प्रेजेंटेशन वन। दोस्तों एक्सेल में होता है बुक वन, एम एस वर्ड में होता है डॉक्यूमेंट वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट में प्रिंट करने के लिए शॉर्टकट की क्या है? तो आंसर है आपका control plus P. Next question, slide में उपस्थित सभी टेक्स्ट को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ होता है? तो दोस्तों यहाँ पर है आपका control plus A, correct answer C. दोस्तों यहाँ पर जो है शॉर्टकट की बहुत ज़्यादा एग्जामों में पूछी जाती है, तो आप लोगों को शॉर्टकट की बहुत ध्यान से देखना है कौन सी शॉर्टकट की कहाँ यूज़ की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लाइड को एनिमेशन देने के लिए किस मेन्यू का यूज़ होता है? तो एनिमेशन देने के लिए आपका एनिमेशन मेन्यू का यूज़ किया जाता है पावर पॉइंट में, तो करेक्ट आंसर है आपका सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनिमेशन पेन की विंडो दिखाई देती है। तो विंडो जो है आपकी कंप्यूटर में राइट साइड में दिखाई देती है, तो करेक्ट आंसर आ जाएगा A right. Next question question है, प्रेजेंटेशन किस प्रोग्राम के जरिए बनाया जाता है? तो आंसर आ जाएगा आपका डी पावर पॉइंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मेन्यू में एक्शन बटन का ऑप्शन होते हैं? तो आंसर आ जाएगा slide show, number C. Next question, speaker note को किस ऑप्शन का उपयोग करके बनाया जाता है? तो आंसर है आपका note view. Next question, slide show को रोकने के लिए किस की का उपयोग किया जाता है? तो आंसर आ जाएगा आपका number C, escape button. Next question, PowerPoint में स्लाइड के बैकग्राउंड में यूज किया जा सकता है? तो आंसर आ जाएगा आपका उपरोक्त सभी। बैकग्राउंड में पिक्चर भी यूज कर सकते हो, टेक्सचर भी यूज कर सकते हो। तो आपका करेक्ट आंसर है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, PowerPoint में लाइन ब्रेक करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? तो आंसर है आपका shift plus enter, correct answer B. Next question, PowerPoint उन्नीस सौ संतानवे में बनी फाइल का एक्सटेंशन निम्न में से क्या है? तो ऑप्शन है आपके पास dot P N T, dot P P T, dot P P T X M, dot P N T T. तो आंसर है आपका डॉट पी पी टी। दोस्तों डॉट पी पी टी का पूरा नाम होता है PowerPoint presentation file test. Next question है आपका, पावर पॉइंट में जो फाइल बनाई जाती हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट कहाँ सेव होती हैं? तो करेक्ट आंसर है आपका my document C number. Next question, MS PowerPoint 2007 में खाली स्थान टैब हैं। तो आपका आंसर आ जाएगा सात टैब होती हैं आपकी 2007 में, और 2007 के बाद जो आपका एम एस ऑफिस का वर्जन है उसमें एक टैब आपकी बढ़ जाती है ट्रांसमिशन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ms powerpoint में रिव्यू टैब को ओपन करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ करते हैं? तो आंसर है आपका B, alt plus R. Next question, MS PowerPoint में पहले से बनी स्टाइल किसको प्रेजेंटेशन के लिए उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो करेक्ट आंसर है B, templates. Next question, MS PowerPoint में होम टैब का रिबन कितने भागों में बांटा गया है? तो आंसर है आपका ए, छह भागों में। कौन कौन से? Editing, paragraph, drawing, font, slide और क्लिपबोर्ड भागों में बांटा गया है। होम टैब के ग्रुप पूछा गया है दोस्तों यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ms powerpoint में हाइपरलिंक इंसर्ट करने की शॉर्टकट की है। तो आपकी हाइपरलिंक की शॉर्टकट की ms powerpoint हो चाहे एम एस वर्ड हो, उसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एच। सॉरी दोस्तों, कंट्रोल प्लस एच नहीं होती, कंट्रोल प्लस के होती है। तो करेक्ट आंसर है आपका C. Next question, MS PowerPoint में रिबन को शो या हाइड करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं? तो आंसर है आपका D, control plus F one. Next question, MS PowerPoint में हेल्प टैब पर जाने की शॉर्टकट की है। तो करेक्ट आंसर है आपका number B, control plus Y. Next question, निम्न में से किस पेज के ऊपर हेडर और फुटर बाय डिफ़ॉल्ट प्रिंट होते हैं? तो करेक्ट आंसर है आपका नंबर डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से पावर पॉइंट किस टैब में क्लिपबोर्ड ऑप्शन होता है? तो आंसर आपका आ जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि क्लिपबोर्ड जो होता है आपका होम टैब में होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन में आपका होम टैब है ही नहीं, तो आंसर आ जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पावर पॉइंट में प्रत्येक स्लाइड में क्या-क्या सेट किया जा सकता है? तो दिनांक दिया हुआ है आपका, समय, स्लाइड नंबर, तो ये तीनों एक स्लाइड में सेट किया जा सकता है दोस्तों। तो करेक्ट आंसर आ जाएगा उपरोक्त सभी, नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पावर पॉइंट 2013 में किस मेन्यू में रिकॉर्ड स्लाइड शो ऑप्शन होता है? तो आंसर है आपका number A, slide show. Next question, PowerPoint में थीम्स किस टैब में पाई जाती है? तो आंसर है आपका number D, design tab. Next question, MS Office के किस प्रोग्राम का उपयोग स्लाइड बनाने के लिए किया जाता है? तो आंसर आ जाएगा MS PowerPoint. Next question है, ms powerpoint में स्लाइड को प्रिंट करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर है कंट्रोल प्लस पी। दोस्तों प्रिंट की शॉर्टकट की कहीं भी पूछा जाएगा तो कंट्रोल प्लस पी होता है। केवल टैली जो होती है आपकी, टैली में ऑल्ट प्लस पी का यूज किया जाता है प्रिंट के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, पावर पॉइंट में पहली स्लाइड पर आने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर है ए कंट्रोल प्लस होम। दोस्तों शॉर्टकट की बहुत ही ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है, तो यहाँ पर आपकी मोस्ट इम्पॉर्टेंट शॉर्टकट की है। यदि आप शॉर्टकट की बहुत अच्छे से पढ़ोगे तो आपके एग्जाम में कम से कम पाँच नंबर कंप्यूटर क्वेश्चन में फिक्स हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पावर पॉइंट में किस स्लाइड के टेक्स्ट पर प्रभाव डालने के लिए किस ऑप्शन का उपयोग किया जाता है? तो करेक्ट आंसर है वर्ड आर्ट सी। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे 50 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट वीडियो में आपको फिर से टॉप फाइव टॉप टॉप पचास क्वेश्चन लेकर के आऊँगा। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक और कमेंट भी करना। धन्यवाद।